तो गाइज आज की वीडियो में अपन डिस्कस करने वाले हैं डिफेंस स्टॉक्स के बारे में। और डिफेंस स्टॉक्स इतने ओवर वैल्यूड होते जा रहे हैं, क्या ये इन्वेस्टेबल रह गए हैं? और इन्वेस्टेबल रह भी गए हैं तो कौन से डिफेंस स्टॉक्स आपके लिए बेस्ट रहेंगे और क्यों आपको उनमें इन्वेस्ट कर लेना चाहिए या फिर क्यों बिल्कुल भी नहीं छूना चाहिए? सब बेसिक क्वेश्चंस मैं डिस्कस कर लूंगा। एक्स्ट्रा क्वेश्चंस रहेंगे, comment section is always open for you guys, so comment section में आप जाके बस पूछ लीजिएगा, आंसर आपको जल्द से जल्द मिल जाएगा। तो चलिए सीधा बिना कोई टाइम बर्बाद किए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो गाइस सबसे पहले अपन स्क्रीनर डॉट इन पे आ चुके हैं। सिंपली अपन सीधा ढूंढे aerospace and defence companies. Mainly अपन ये ऊपर की छह कंपनीज पे रिसर्च करने वाले हैं, और भी कुछ पकड़ लूंगा अगर होगा तो मैं, ठीक है। मेनली छह कंपनीज अपनी रिसर्च के लिए है। सबसे पहले मेरे को एक चीज़ जो डिफेंस कंपनी ये अच्छी लगती है वो है ये डेट ही बहुत कम रहता है इनका, ठीक है। ये चीज़ बहुत सही रहती है डिफेंस कंपनी में, डेट बहुत कम है, प्रॉफिट ग्रोथ अच्छी दिखती है इन पे मेरे को। बट एक चीज़ मेरे को थोड़ा आउट, आउट ऑफ वो लगता है, वो है ये पेग रेशियो। देखो ये दोनों एक दो तीन चार पाँच छः, छः के छः का ये वन के ऊपर है, विच इज़ नॉट गुड, ठीक है। आर ओ सी अच्छा निकाल लेते हैं लोग, बहुत बड़ी चीज़ है, ठीक है। बट बुक वैल्यू भी आप देखो ना, तो मेरे को बुक वैल्यू में ना एक ही कंपनी सही लग रही है, वो है ये आपकी ये बी एम एल, बट उसको तो देखना ही नहीं है अपन को। तो सबसे बेस्ट है यहाँ पे मेरे को एच, हिंदुस्तान और कोचिन लग रही है। बट दूसरी चीज़ों में भी देखूँ मैं, इंडस्ट्री पी, पी देखूँ ना पी, तो हिंदुस्तान का बहुत अच्छा है, सोलार इंडस्ट्रीज़ का नहीं है इतना अच्छा, फिर कोचिंग का, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स का भी ठीक है, और दूसरी सबका तो इतना मेरे को खास नहीं लगता, ये सब इतनी खास नहीं है। ये दो टॉप कंपनी जो है ना वो एक्चुअली अपना जस्टिफाई कर पा रही है वैल्यूएशन, बट उसमें भी जो है ना ये थोड़ा कम ही कर पा रही है। ये इट इज़ ओकेश, ओकेश है ये, ठीक है, ओकेश कंपनी है, बट ये अच्छी है इन द सेंस दूसरों से कंपेयर करें तो, ठीक है। तो वही चीज़ है, सबसे पहले अपन सीधा घुसेंगे, एक एक का एनालिसिस भगा भग करेंगे, एक नंबर आपको एनालिसिस मिल जाएगा, सीधा इन्वेस्ट करने घुस जाओगे आप, ऐसा है कंपनीज में अगर जिसमें करना है तो। सबसे पहले करंट प्राइस आपको मिल जाता है यहाँ पे चार हजार तीन सौ रुपये का, ठीक है, सिंपली अपन जान लिए। फिर आपको पी ठीक मिल रहा है, इसका आर ओ सी अच्छा है, आर ओ ई अच्छा है, फिर अपन को प्रॉफिट ग्रोथ अच्छी मिल रही है, फेस वैल्यू पांच रुपए की है, पेग रेशियो इज ओकेश, ठीक है, ये अच्छा है, ओकेश PEG ratio, interest coverage ratio ये तो सुपर सुपर है ये, ठीक है, इतनी बार वो अपना इंटरेस्ट दे सकती है, इतने जोरदार कंपनी है ये, ठीक है। अपन सीधा आप देखेंगे इसके की पॉइंट्स, ठीक है, और एविएशन प्लेयर सप्लायर, ठीक है, ये एविएशन में काम करते हैं। ऑर्डर बुक इसकी 94,000 करोड़ है, 94,000 करोड़ इसकी ऑर्डर बुक है। ये लेटेस्ट नहीं है, ये F I twenty four twenty five के लिए वो आएंगे अभी, तो मैं समझ लेता हूँ इसकी एक लाख करोड़ की ऑर्डर बुक है, ठीक है, अभी के लिए एक लाख करोड़ की ऑर्डर बुक है इसकी। ऑर्डर बुक के हिसाब से शेयर अच्छा लिख रहा है क्योंकि इसकी वन थर्ड ऑर्डर बुक है इसके पास शेयर की, और वो बढ़ रही है कि घट रही है वो भी थोड़ा जानना जरूरी है, जो मैं जान लूंगा। बट अभी ये शेयर आपको डिस्काउंट में मिल रहा है, बहुत अच्छे खासे डिस्काउंट में मिल रहा है आपको। टॉप से आप समझ लीजिए आपको मिल रहा है तीस परसेंट के आजू बाजू का डिस्काउंट मिल रहा है यहाँ पे, और ये एक अच्छा स्पॉट रह सकता है बाइंग के लिए। So you can look on to it, defence companies of course you can look on to it, but अपन सीधा आगे बढ़ेंगे, अपन देखेंगे इसके रिजल्ट्स बढ़ रहे हैं कि नहीं। जून में sales, sales increasing, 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 sales increasing रही है हर साल। नेट प्रॉफिट सही है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बहुत अच्छी चीज़ है ये, ठीक है। मेरे को एक्चुअली अच्छा लगा। डिफेंस में अगर इन्वेस्ट करना है तो I am thinking of this company first, ठीक है। तो यहाँ पे देखूँ ना मैं, तब भी मेरे को सेल्स इंक्रीजिंग ही दिख रही है बहुत अच्छी खासी, ठीक है। और जो प्रॉफिट्स है ना वो भी अच्छे खासे मेरे को इंक्रीजिंग दिख रहे हैं, ठीक है, from last quarters. That's a good deal. Of course कम नहीं होने वाले हैं, ये बढ़ने ही वाले हैं इनके, ठीक है। तो स्टॉक का प्रॉफिट ग्रोथ अच्छा है, सेल्स ग्रोथ अच्छा है। Then we come to reserves, balance sheet, ये बहुत सही चीज़ रहती है। मेन चीज़ है, मतलब आप कुछ भी रिसर्च कर रहे हो ना, बैलेंस शीट खोलो, सब जान लो। रिजर्व्स ग्रोइंग है, बहुत अच्छी चीज़ है, टिक, ठीक है। बोरिंग्स कम हो रही है, टिक। अदर लाइबिलिटीज चेक नहीं करेंगे। फिक्स्ड एसेट्स ग्रो कर रहे हैं, नहीं, तो ठीक है, ये डैश रखेंगे अपन, इतना खास नहीं है। चलो सी है, सी डब्ल्यू एफ ग्रो कर रहा है, टिक। INVESTMENTS ग्रो कर रही है, टिक। और इनके ट्रेड पेबल्स हैं, रिसीवेबल्स भी हैं, जो अपन नहीं घुसेंगे एकदम अंदर, बट अपन आगे बढ़ेंगे सीधा। कैश फ्लोज नेगेटिव में है, ओके है, ठीक है, इतने गंदे भी नेगेटिव नहीं है। इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में गए वो जान लेंगे अपन क्यों गए हैं। तो फिक्स्ड एसेट्स परचेस कर रहे हैं इसलिए इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में गए हैं, दैट्स अ गुड डील, तो अपन उस पर नहीं फोकस करेंगे, ठीक है। तो ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में जाता है तो एक अच्छी चीज़ ही गिनाती है वो, ठीक है। तो आगे बढ़ेंगे अपन, कैश कन्वर्जन साइकिल, तो इसकी थोड़ी ज़्यादा है, थोड़ी मतलब बहुत ज़्यादा ही बोलूँगा मैं, अपवर्ड तरफ है इनकी, अ, थोड़ी साइकिल, तो वो चीज़ थोड़ा दिक्कत रह सकता है क्योंकि इनको एक एक साल तो पैसा निकालने में लग जाएगा। प्रमोटर्स की होल्डिंग कांस्टेंट रही है थोड़े साल, ए-, एक साल से, उसके पहले गिर चुकी है, बहुत गिरती हुई दिख रही है मेरे को प्रमोटर होल्डिंग, और वो इसलिए है क्योंकि इनको फंड रेजिंग की बहुत ज़रूरत पड़ी थी। 90 से अभी ये लोग 70 पे आ चुके हैं, तो 20% माइनस हो चुकी है इनकी, ठीक है। That's not a good deal, but ठीक है। एफ आई आई ट्रस्ट करने लग गए इस कंपनी को, अपन देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पे ट्रस्ट आ चुका है कंपनी को कि जीरो से ये लोग अगर 12% तक खिंच गए। डी आई आई वो लोग तो एकदम सेम रखें अपनी होल्डिंग, पब्लिक बढ़ाई है क्योंकि पब्लिक को Defence Sector, Defence Sector का एक बूम चल रहा था जहाँ पे लोग यहाँ पे ऐसे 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 ग्रो कर रही थी ना कंपनीज, तब यहाँ पे लोग ले लिए, और फिर वहाँ पे जब है ना ऐसा कंसोलिडेशन आया और गिरने लगी ना, तब यहाँ पे लोग पैनिक सेलिंग करने लग गए, just like Adani group, of course, हाँ सही बोल रहा हूँ मैं एकदम। और दूसरी चीज़ अपन चेक नहीं करेंगे एकदम घुस घुस के, ऑफकोर्स अपन को सिर्फ ऑर्डर बुक और ये जानना था। Company looks good, get, gets my point, ठीक है। तो ये कंपनी हो जाती है अपनी टिक, इन्वेस्टेबल है ये कंपनी, ठीक है। But wait for the right valuations I would say right now too. But एक चीज़ देख लेंगे, पी रेशियो का अपन वो देख लेंगे चार्ट, 5 इयर्स के मीडियन पी से बहुत ज़्यादा ऊपर है, बट 1 ईयर के मीडियन पी पे देखूं तो वन ईयर, वन ईयर के मीडियन पी पे है ये कंपनी। 6 मंथ का देखूं तो डाउन है। वही चीज़ अपन 1 साल पे देखेंगे क्योंकि डिफेंस कंपनी का भी बूम आया है, दैट्स द डील। तो this company looks good and investable right now, but market conditions देख लीजिएगा, दैट्स द डील। सीधा बढ़ेंगे अपन भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड पे। तो ये कंपनी का P ratio is okay, it's not very good I would say, because इसका पी से इंडस्ट्री पी से कम है, इसलिए।
डेट बहुत कम है, इंटरेस्ट कवरेज रेशियो सुपर, इसको भी सुपर रेटिंग मिलती है इसमें। पेग रेशियो ओके इश, ठीक है, ज़्यादा नहीं है। प्रॉफिट ग्रोथ गुड, ठीक है, गुड मिल गया इधर इसको, ठीक है। R O E, R O C E, R O E दोनों अच्छा है। प्राइस कम है इस कंपनी का, इसलिए यहाँ पे बहुत अच्छा विन मिलता है इसको, इसका प्राइस कम है, ठीक है। दैट्स अ डील। अपन इसका सीधा बढ़ेंगे एक बार ऑर्डर बुक पे, तो करंट ऑर्डर बुक, फिर ये बहुत पुराना है एक्चुअली। करंट ऑर्डर बुक मैं अभी निकाल लेता हूँ, वन नहीं अभी तो अपडेट हुआ है, अभी अभी अपडेट हुआ है, ठीक है। सिक्सटी फाइव थाउजेंड करोड़ के ऑर्डर्स हैं इसके पास, ठीक है। एक बार तब भी निकाल लेंगे, मैं अभी निकालता हूँ थ्री फिफ्टी सिक्स, ठीक है। तो मैं पकड़ लेता हूँ इसका सत्तर हज़ार करोड़ के ऑर्डर्स हैं अभी के लिए। सत्तर हज़ार crore is good according to market cap, ये अराउंड हाफ हुआ। तो भाई जहाँ तक मेरे को डेटा मिला है ये सत्तर भी नहीं है, अस्सी हज़ार करोड़ है इसके पास ऑर्डर बुक। तो वही चीज़ हुई, अच्छी खासी ऑर्डर बुक मिल रही है अपन को कंपनी पे। केपेक्स सात सौ आठ सौ करोड़, ये थोड़ा कम प्लान कर रही है, बट ठीक है, एक्चुअली अच्छी चीज़ है। दूसरा सब कुछ आप देख सकते हैं, पॉज कर लीजिएगा वीडियो को या स्लो कर लीजिएगा अपने हिसाब से, तो आपको मिल जाएगी सब इसके बारे में डिटेल्स। मैं इसलिए स्लो कर रहा हूँ ये सब। चलिए आगे बढ़ते हैं ब्रो, कि अपन देखते हैं, अपन इसका क्वार्टरली रिजल्ट्स देखते हैं, ठीक है। अपन को रेवेन्यू ग्रो दिख रहा है, ग्रो एंड देन ग्रोथ दिख रही है, वापस ग्रोथ दिख रही है, ठीक है। अपन ऑपरेटिंग प्रॉफिट तो ठीक है, अपना अपन प्रॉफिट नेट प्रॉफिट देखेंगे, ग्रोथ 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 ग्रोथ, ठीक है। ग्रोथ बहुत अच्छी दिखी अपन को, तो मेरे को लग रहा है ये कंपनी इन्वेस्टेबल तो है, ये भी अच्छी खासी अपन को ग्रोथ तो दे रही है। Profit and loss, again we are at the profit and loss. अपन को रेवेन्यू ग्रोइंग दिख रहा है, ये ऊपर है रेवेन्यू, नेट प्रॉफिट भी ग्रोइंग दिख रहा है अपन को, नेट प्रॉफिट भी ऊपर तरफ है, जबकि इसका टीटीएम बहुत अच्छा नेट प्रॉफिट आया, which is a good good thing. तो ये कंपनी भी इन्वेस्टेबल दिख रही है अभी तक। चलो सीधा बैलेंस शीट पे अपन एनालिसिस करेंगे। बैलेंस शीट अपन देखेंगे तो रिजर्व्स ग्रोइंग है, टिक मिल गया, बोरिंग्स टिक मिल गया, अदर लाइबिलिटीज नहीं देखेंगे, फिक्स्ड एसेट्स टिक मिल गया, सी डब्ल्यू I P टिक मिल गया, देन यहाँ पे INVESTMENTS पे भी टिक मिल गया। अच्छी चीज़ है, मतलब कंपनी ग्रो करते हुए दिख रही है और नेट ब्लॉक जो है वो बढ़ गया है, तो दैट्स अ गुड थिंग। चलिए सीधा अपन आगे बढ़ेंगे अपन कैश फ्लोज पे, तो ये भी नेगेटिव में जा चुकी है कैश फ्लोज, और वो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में बहुत पैसा डाल रहे हैं लोग, तो वही चीज़ है। अदर इन्वेस्टिंग आइटम्स तो कोई नहीं देख सकता, चलो एनीवेज, तो इसका थोड़ा कम साइकिल है, ठीक है। ये एच ए एल से इसका कम साइकिल है, ठीक है, एच एल से बी ई एल, ठीक है। तो इसका कम साइकिल है ना, तो इसको फायदा मिल सकता है क्योंकि इसका जल्दी जल्दी छूटेगा वो सब पैसा, ठीक है। दैट्स अ डील। तो ये देखिए अपन शेयर होल्डिंग परसेंटेज कांस्टेंट रहा है क्वार्टर्स के हिसाब से, डी I I बेचे हैं, पब्लिक खरीदी है, एफ आई आई खरीदे हैं। ईयरली देखा जाए तो इसकी भी डिक्लाइनिंग रहा है क्योंकि इनको भी बहुत ज़्यादा फंड रेजिंग की ज़रूरत थी कोरोना टाइम पे, ठीक है।
उस टाइम पे एफआईआई ने बहुत ज़्यादा डाल दिया है एंड डीआईआई भी थोड़ा डाले हैं, पब्लिक भी थोड़ा बढ़ाई है। तो that's the deal guys, but number of share holders बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं। और ये इनको कुछ तो भी एक बड़ी चीज़ आई है इसकी न्यूज़ स्पेस में घुसने की, ठीक है। ये अगर हो गया है ना तो, तो भाई ये शेयर आपको नहीं मिलने वाला है, ठीक है। आप समझ जाना ये बहुत उड़ने वाला है अभी। और इसका जो अपन चार्ट है उसमें भी अपन देख सकते हैं कि ये अच्छा खासा डिस्काउंट में मिल रहा है आपको 334 से 227, 277 में मिल रहा है, which is a discount of again 30% के आजू बाजू का डिस्काउंट है ये, ठीक है। तो यही चीज़ अच्छी लगी मेरे को। सब शेयर्स अभी डिस्काउंट में 50 डीएमए के नीचे है, तो आप बाइंग करने का देख सकते हैं एक बार के लिए। सपोर्ट मेरे को एक दिख रहा है यहाँ पे, सपोर्ट मिल सकता है कंपनी को, so you can look on to it. चलिए सीधा बढ़ते हैं नेक्स्ट कंपनी पे, and that is Solara Industries. तो ये तो भाई बम इंडस्ट्रियल एक्सप्लोजिव, और यहाँ पे ये लीडिंग है इसका डिफेंस में भी R D X, R D X, T N T ये सब बनाती है, तो ठीक है। तो यहाँ पे इस कंपनी को बहुत ज़्यादा वो है खतरनाक कंपनी, इसलिए इसका पी भी बहुत खतरनाक है, ठीक है। नागपुर में ये कंपनी सिचुएटेड है। मैं एक्चुअली इसका प्लांट देखा हूँ, so it is a big plant I would say, ठीक है। और इनकी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ और बाकी है, ऑस्ट्रेलिया में आ रही है, थाईलैंड में और इंडोनेशिया में, बड़ी चीज़ है। स्ट्रॉन्ग ऑर्डर बुक, 4000 करोड़ की ऑर्डर बुक है, कम बोलोगे आप तो मैं भी लेटेस्ट ऑर्डर बुक्स निकाल लूँगा इसकी, रुक जाइए एक सेकेंड। तो गाइज एक अपन को इसका कौन दिख रहा है और वो है 5000 करोड़ की ही है ऑर्डर बुक। तो ये अच्छी चीज़ नहीं है, इनके पास फ्यूचर के लिए नहीं है, क्योंकि फाइव वन लाख करोड़ की कंपनी है, इतनी महँगी कंपनी है, तो आप एक बार सोच के लेंगे। तो मेरे को इतनी खास नहीं लग रही है पर्सनली नाउ. अब मैं इसमें इन्वेस्ट करना नहीं चाहूँगा। मैं इसको देखा था जब मेरे को 7000 में मिल रही थी, I thought of investing, but मैं तब इन्वेस्ट नहीं किया था। एनीवेज इसका कवरेज रेशियो भी कम है दूसरों से, पेग रेशियो भी ज़्यादा है, इंडस्ट्री पी में इसका स्टॉक का पी भी उतना है, तो I wouldn't suggest this company. So मैं इस पे रिसर्च करके टाइम बर्बाद नहीं करूंगा। सीधा बढ़ेंगे अपन नेक्स्ट कंपनी पे, which is Cochin Shipyard. तो इसमें तो बहुत लोग फंस चुके हैं और सब डर रहे हैं। बाय the way company 10% मार चुकी है कल, तो खुश हो जाओ गाइस, क्यों दुखी हो रहे हो भाई। तो पी रेशियो इसका थोड़ा हाई दिख रहा है मेरे को, इंडस्ट्री में थोड़ा सा हाई है इसका, ठीक है, पी रेशियो। तो अपन उस पर फोकस कर सकते हैं कि पी रेशियो हाई दिख रहा है, ठीक है। बट द थिंग is यहाँ पे अपन को इंटरेस्ट कवरेज रेशियो भी थोड़ा लो दिख रहा है, फिर अपन को पेग रेशियो बहुत हाई दिख रहा है। तो मेरे को ये कंपनी थोड़ा कम इन्वेस्टेबल लगी। प्रॉफिट ग्रोथ बेस्ट दे रही है ये, मान रहा हूँ मैं ये चीज़, but the thing is R O C कम दे पा रही है, आर ओ ई कम दे पा रही है। इसका बहुत मैं ऊपर ऊपर का करूँगा, अंदर तो जाऊँगा ही नहीं गाइस इस पर एकदम घुस घुस के कि क्या करना है, ये वो ये वो। ऑर्डर बुक अपन देख लेंगे सीधा, समझ लो 30,000 करोड़ की ऑर्डर बुक है, ठीक है। The order pipeline stood at 9,000 crore, तो 30,000 करोड़ की ऑर्डर बुक है। ये चीज़ इसकी अच्छी है बस कि इसके पास जो ऑर्डर बुक है वो इतनी ज़्यादा किसी के पास नहीं है। पर मार्केट कैप देखूं तो मैं तो 30,000 करोड़ की ऑर्डर बुक है, 50,000 करोड़ का मार्केट कैप है। समझ लीजिए सिक्सटी फाइव परसेंट के आजू बाजू की ऑर्डर बुक है इसके पास, जो कोई कंपनी पे मैंने अभी तक नहीं देखी है, ठीक है। दैट्स अ गुड थिंग। आगे बढ़ते हुए क्वार्टर रिजल्ट्स अपन को यहाँ पे सेल्स ग्रोथ दिख रही है, sales growth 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 growth, ठीक है, profit growth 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 growth, ठीक है, अच्छी बात है। प्रॉफिट एंड लॉस में भी सब ग्रोइंग दिख रहा है, ऊपर ऊपर का एनालिसिस करने वाले हैं अपन। बैलेंस शीट में भी अपन को फिक्स्ड एसेट्स ग्रोइंग दिख रहे हैं, देन रिजर्व्स ग्रोइंग दिख रहे हैं, that's a good thing, reserves grow, then you get the borrowings कम, तो ये दोनों टिक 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 सब टिक टिक मार दिए हैं। बट एक चीज़ और अच्छी है, सी डब्ल्यू आई पी बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है इसका, ये अच्छी चीज़ है, एक्चुअली अच्छा है, तो अपन इसको यहाँ पे देख लिए। And the other thing is इसके कैश फ्लोज तो नेगेटिव ही रहे हैं बहुत टाइम से, कैश यही अच्छा है, इसका cash conversion cycle B E L से भी कम है, दैट्स द थिंग। ये एच ए एल और बी ई एल अपन जो मेन दो कंपनीज रिसर्च किए हैं उससे भी इसका कोचिन शिपयार्ड, ठीक है, इसका कम है उससे भी, that's a good thing. Then share holding pattern अगर देखा जाए ईयर वाइज तो इसका ज़्यादा नहीं गिरते हुए दिख रहा है। एफ आई आईज ने का स्टेक बढ़ाया है, डी आई आई स्टेक घटाए हैं, पब्लिक का स्टेक बढ़ चुका है, नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स ज़्यादा हो चुके हैं, इसलिए मेरे को इतना ज़्यादा उस पर वो नहीं आ रहा है, दैट्स अ डील, इसलिए मैं इस पर ज़्यादा रिसर्च नहीं कर रहा। बढ़ते हैं भारत डायनामिक्स पे, तो ये कंपनी मेरे को नहीं लग रही है इतनी इन्वेस्टेबल, मैं ऊपर से ही देख के हटना चाहूँगा इस कंपनी में से, इतना खास नहीं दिख रहा है, बट तब भी देख लेंगे। इसके पास जी आर एस सी खोला है, सॉरी मैं तो बी डी एल खोलने वाला था, बी डी एल मेरे को ऐसी इन्वेस्टेबल नहीं दिख रही ऊपर से, बट इंटरेस्ट कवरेज रेशियो अच्छा है, पेग रेशियो तो मैं पहले ही मना कर दूँ इसको, कंपनी को देखूँ ही नहीं अगर पेग रेशियो देख लिया मैं तो। ग्रोथ नहीं है कंपनी में, पी रेशियो हाई है, वही चीज़ हो गया है, तो इतना खास बन नहीं रहा है इसका, कोई एडअप नहीं हो रहे फिगर्स, बट ठीक है तब भी देख लेंगे इसके पास कितना ज़्यादा ऑर्डर बुक है। तो अपडेटेड, हाँ ये रहा, इसके पास ऑर्डर बुक है ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ का, ठीक है, आधा फिफ्टी परसेंट मान ही लेते हैं अपन, फिफ्टी परसेंट की ऑर्डर बुक है इसके पास, फिफ्टी परसेंट का ऑर्डर बुक है, उसके हिसाब से ये अभी सही जगह पे मिल रहा है, क्योंकि ये अपने two hundred D M A को वापस से क्रॉस कर लिया ऊपर। तो यहाँ पे ये अगर मिल रहा है ना आपको, तो ये बहुत अच्छे डिस्काउंट में मिल रहा है आपको, आराम से फोर्टी फिफ्टी परसेंट के डिस्काउंट में मिल रहा है, तो you can look on to it once. And ऊपर ऊपर का देखिए तो लॉस से प्रॉफिट में आई है, बट प्रॉफिट घटते जा रहा है कंपनी का, दैट इज नॉट गुड, तो अच्छी चीज़ नहीं है। ये कंपनी को छोड़ रहा हूँ मैं ऊपर से ही रिसर्च करना, सॉरी गाइज इस पर रिसर्च नहीं करेंगे, हटा दो, तो शेयर है तो दूसरा शेयर ले लो अच्छा वाला। G R S C, this also looks average, ठीक है, एवरेज है ये कंपनी, क्योंकि इसका इंटरेस्ट कवरेज रेशियो ज़्यादा नहीं है, पी रेशियो पेग रेशियो ज़्यादा है, प्रॉफिट ग्रोथ अच्छी है मान रहा हूँ, बट इंडस्ट्री पी जितना ही इसका पी बन गया है, तो मैं क्यों इस कंपनी में ज़्यादा इन्वेस्ट करना चाहूँगा, क्यों देख लेते हैं एक बार, कुछ मिल जाए, क्या पता मेरे को कुछ मिल ही जाए इसके लिए मैं इन्वेस्ट ही करना चाहूँ इस पर। चलिए सीधा अपन देखेंगे इसका ऑर्डर बुक। तो ऑर्डर बुक तो अपन को तीस हज़ार करोड़, हाँ ये चीज़ है, तीस हज़ार करोड़ का ऑर्डर बुक है। मैं अभी लेटेस्ट निकाला हूँ तो तीस हज़ार करोड़ का ऑर्डर बुक मिल रहा है और मार्केट कैप उससे कम है। इसके लिए इन्वेस्ट करना चाहो तो कर दो, बट ऐसे ही इन्वेस्ट करना है अपन को तो मैं तो कंस्ट्रक्शन सेक्टर में इन्वेस्ट करूंगा, क्योंकि उसके में तो तीन तीन टाइम्स ऑर्डर बुक मिल जाती है अपन को, ठीक है। कंप्लीटेड प्रोजेक्ट्स भी हैं इनके और उनको अभी जस्ट एक नया ऑर्डर मिला है जर्मनी से। That is a big thing वो अच्छी चीज़ है। बाय द वे कंपनी कल उड़ी है अच्छी खासी, देख सकते हैं अपन नौ परसेंट मारी है कल, तो वही चीज़ें उड़ गई है एकदम। तो यहाँ पे अपन एक बार देख सकते हैं कि 50 डीएम इनको आड़ा आ सकता है 1885, उसके बाद बाइंग करनी हो करना, कोई मना ही नहीं है। अच्छी चीज़ें भी हैं, ख़राब चीज़ें भी हैं, सब अपन खुद रिसर्च करेंगे। And that is sales growing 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 growing, ठीक है, नेट प्रॉफिट इज ग्रोइंग. फिर अपन को और ग्रोथ दिख रहा है, और ग्रोथ और ग्रोथ, ग्रोथ ही ग्रोथ दिख रहा है। गाइस मैं ये भी समझ रहा हूँ थोड़ी लंबी खिंचा रही वीडियो, बट सुन लो यार, चले जाओगे ना मजा नहीं आएगा। फिर आखिरी में कंक्लूजन देने वाला हूँ कौन सी कंपनी मेरे को बेस्ट लगी है, ठीक है। तो प्रॉफिट ग्रोथ इसकी बहुत सही दिख रही है, सेल्स ग्रोथ भी बहुत सही दिख रही है। सी ए जी आर बाप रे इतना खतरनाक हो गया है ना अभी तो थक गया हूँ मैं बोल बोल के। एनीवेज आगे बढ़ेंगे। रिजर्व्स, रिजर्व्स ग्रोइंग, तो टिक मार्क, बोरिंग्स कम की है कंपनी। फिर इसके फिक्स्ड एसेट्स नॉर्मलाइज रहे हैं तो डैश दे देंगे अपन, नहीं देंगे उतना खास, ठीक है। C W I P grow किया तो टिक दे देंगे, छोटा सा, बड़ा नहीं है इतना कुछ खास। और इन्वेस्टमेंट गिर गए तो इनको क्रॉस दे देंगे अपन। ज़्यादा अपन को ग्रॉस ब्लॉक बढ़ते हुए नहीं दिख रहे, तो बैलेंस शीट इज थोड़ा सा वीक दिख रही है मेरे को बैलेंस शीट इसकी, क्योंकि ये नेट ब्लॉक कभी भी ग्रो होना चाहिए इनका, तभी मतलब है, ठीक है। दैट्स द डील. और कैश फ्लोज माइनस में है तो ये भी ओकेश है, क्योंकि सबके है माइनस में, बट इतना खास नहीं दिख रहा। ऑपरेशन एक्टिविटी से ही अगर उनका माइनस हो जा रहा है तो अच्छी चीज़ नहीं। इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में समझ में आता है, फाइनेंसिंग एक्टिविटी में समझ में आता है। हाँ, और फिर अब कहाँ आ गया ये साइकिल, तो ये तो आप भूल जाइए, जी आर एस ई का बहुत बड़ा है। जी आर एस ई मतलब सबका वो बना के बैठा है, एच ए एल बेचारा जी, यहाँ पे बी ई एल, आपका सब कुछ एक तरफ, जी आर एस ई एक तरफ। बड़ी भाई नहीं समझ में आ रहा मेरे को, थोड़ा ये कंपनी कम समझ में आई, बट ये चीज़ है कि इसकी कांस्टेंट ग्रोथ वो रही है भाई, होल्डिंग, ठीक है, अपनी जो प्रमोटर की है। एफ आई आई बढ़ा लिए स्टेक, डी आई आई गंदा गिरा दिए स्टेक, एकदम गंदा गिराए हैं। और पब्लिक बढ़ाई, पब्लिक को बढ़ाने से क्या ही होता है, पब्लिक मतलब रिटेलर घुसे जा रहे हैं स्टॉक में, पता नहीं क्यों, अभी नहीं समझ में आ रहा मेरे को, बट इतनी खास नहीं लग रही है ये कंपनी आफ्टर ऑल मैं देखने जाऊँ तो। ऑफकोर्स आपके रिसर्च कीजिए, आपको कुछ ऐसा मिल जाता है जो एकदम जोरदार है, मेरे को कमेंट में लिख दिया, मैं कमेंट पिन कर दूंगा, ठीक है। तो मैं आफ्टर ऑल एक ऐसे कंक्लूजन में आया हूँ कि बेस्ट कंपनी जो है, ठीक है, मेरे को एच ए एल लगी, उसके बाद आती है बी ई एल, ठीक है, ये दोनों कंपनीज मेरे को बेस्ट लगी है। इस पर आप एक बार रिसर्च करिए, बेस्ट कंपनीज ये है, इन्वेस्टेबल है कि नहीं है, इन्वेस्टेबल है कि नहीं है, तो I would say fifty fifty chance है। मार्केट अगर नहीं पलट रही है तो इन्वेस्ट करने का एक बार देख लो, क्योंकि इन्वेस्ट आप अगर एवरेजिंग कर रहे हो तो हंड्रेड परसेंट आप चालू कर दो, अभी से लेना है इन दोनों को। H E L is best, then आती है B E L. Of course मैं चार बार यही बोलूँगा क्योंकि इन दोनों कंपनीज में मेरे को बहुत पोटेंशियल दिख रहा है। अगर मेरे को पर्सनल डिफेंस कंपनी खरीदनी है तो मैं एच ए एल खरीदूंगा, उसके बाद अगर मेरे को सेकंड डिफेंस कंपनी खरीदनी है तो ऑफकोर्स बी ई एल। उसके अलावा छोड़ के मैं ऑल्टरनेटिव देखने भी नहीं वाला हूँ इसमें, यही है, ये फील्ड में मैं ऑल्टरनेटिव नहीं देखने वाला हूँ। तो सीधा आगे बढ़ते हैं। अगर तो मैं अगर एक कंक्लूजन पे आना चाहूँ तो आप डिफेंस कंपनीज को एज एन होल अभी आपको जब डिस्काउंट में मिल रही है तो आप खरीद ज़रूर सकते हैं, खरीद लीजिए।
खरीद लीजिए, ठीक है, आप खरीद लीजिए, अदरवाइज रह जाओगे, वैसा हो जाएगा। क्योंकि डिफेंस का ऐसा हो गया है कि उसको सबसे ज़्यादा बजट में एलोकेशन मिल रहा है, तो उसके ऑर्डर्स आने की चीज़ें भी बढ़ जाती है उससे। तो वही सब देख के आप एक बार इन्वेस्ट करने का देखिए, बजट को बेस्ट डिफेंस में मिल रहा है तो आप देखिए, इन्वेस्ट कीजिए कंपनीज पे। और अगर ऐसे ही आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियोस जानने हैं तो बस एक सब्सक्राइब बटन को आप अभी जाके हिट कर दीजिए, शेयर कीजिए इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ, उनको बताइए कि कौन सी, क्यों डिफेंस का सेक्टर अभी इन्वेस्टेबल है, एंड उनको पूरा वीडियो देखने दीजिएगा। अगर आधा दिखाओगे तो नहीं समझ में आएगा मैंने कम, क्यों कंपनीज का रिसर्च नहीं किया या क्यों किया है। जो अभी तक टिके हुए थे उनको एक स्टार तो बनता है भाई, तुम्हारे लिए thank you भाई कि आप अभी तक टिके हुए थे। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय, सेफ इन्वेस्टिंग, ठीक है, बाय बाय।